नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन bansal, vastu कंसल्टेंट। आज फिर आपके लिए एक और नए विषय पर चर्चा करना चाहूँगा। आज का विषय है मेडिकल स्टोर। आपका अपना मेडिकल स्टोर है और आप उसके अंदर होलसेल का काम कर रहे हैं, तो वास्तुशास्त्र के अनुसार आपको सेटअप कैसे करना चाहिए। आपकी जो जगह है, जो शॉप है, वो शेरमुखी है और north फेसिंग है। वास्तुशास्त्र में कहा गया है कि शेरमुखी दुकानें हमेशा ही अच्छी रहती है, लेकिन शेरमुखी में भी कुछ दुकानें अच्छी चलती है और कुछ दुकानें अच्छी नहीं चलती। उसके पीछे भी कारण एक है। जिस दुकान का north east का भाग बढ़ जाता है, उन दुकानों के अंदर, उन शॉप्स के अंदर हमेशा ही वर्किंग अच्छी रहती है। आज मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ वो है नॉर्थ फेसिंग शेरमुखी शॉप और उसके अंदर होलसेल का मेडिकल स्टोर ओपन किया हुआ है। वास्तुशास्त्र के अनुसार शॉप रोड के लेवल से ऊंची है, north east कॉर्नर बढ़ता हुआ है, यानी दुकान जो है वो शेरमुखी है और north east कॉर्नर बढ़ता हुआ है, तो ऐसी दुकान में हमेशा ही वर्किंग अच्छी रहती है। आंधी आए तूफान आए, अंदर का सेटअप लगभग ठीक होता है तो उस व्यक्ति को कभी पीछे मुड़ के देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। मेरे अपने अनुभव के अनुसार जिस व्यक्ति की दुकान ऐसी हो जाती है, शॉप ऐसी हो जाती है, शोरूम ऐसा हो जाता है, north east बढ़ता हुआ होता है और अंदर का सेटअप ठीक होता है, तो ये मान के चलिए यहाँ पर बैठकर काम करने वाला व्यक्ति एक नहीं कई काम शुरू कर लेता है और हर एक काम बहुत बढ़िया चलते हैं। ये शॉप उसका गाड़ी का इंजन बन जाती है, बाकी सारे अपने डब्बे बन जाते हैं। जो काम आप इस शॉप के अंदर कर रहे हैं वो काम आपके सभी कामों पर हमेशा ही भारी पड़ेगा, यानी कि इस शॉप के अंदर काम हमेशा ही अच्छा रहेगा और इस शॉप के काम से आप एक नहीं कई काम और नए ओपन कर लेते हैं। अब ऐसे में आपकी शॉप ऐसी है और आपका काम अच्छा नहीं चल रहा है तो आपको अपना सेटअप कैसे करना चाहिए। सबसे पहले तो मैं आपको कुछ खास बातें बताना चाहूँगा कि इस शॉप के अंदर कहाँ पर क्या-क्या कमियाँ हैं। यदि आपके यहाँ भी ऐसी ही कमियाँ हैं और आप परेशान हैं तो आप अपने यहाँ पर वो कमियाँ दूर कर सकते हैं। आपका काम अच्छा नहीं चल रहा है, आपके यहाँ क्या-क्या कमियाँ हो सकती है, आज मैं वो बताना चाहूँगा। आपका अपना काम मेडिकल स्टोर का या कोई और काम कर रहे हैं, आपकी अपनी नॉर्मल शॉप है या होलसेल का काम कर रहे हैं या आपका अपना गारमेंट्स का काम है, आपका काम अच्छा नहीं चल रहा है तो आपके यहाँ क्या-क्या वजह हो सकती है जिसकी वजह से आपका काम अच्छा नहीं चल रहा। सबसे पहले तो जो आपका अपना फ्रंट का भाग है, यहाँ पर रेड कलर की टाइल्स है तो आपकी सेल कम होगी, आपकी पेमेंट कहीं ना कहीं रुक जाएगी। तो मैं कहना चाहूँगा कि आपने अपने इस रैंप के ऊपर स्काई ब्लू कलर या सीमेंट कलर करना है। सीमेंट कलर मतलब ग्रे कलर। आपके यहाँ शटर के ऊपर स्काई ब्लू कलर है तो वो आपके लिए बहुत ही अच्छा है। यदि आपके यहाँ शटर पर कोई दूसरा कलर है तो आप अपने यहाँ पर शटर के ऊपर स्काई ब्लू कलर करेंगे तो उससे भी आपके यहाँ पैसे आने के साधन हमेशा बने रहेंगे। आपने अपने यहाँ पर जो एंट्रेंस की हुई है वो north सेंटर से की हुई है। ये एंट्रेंस आपकी बहुत बढ़िया है, यानी दोनों तरफ ग्लास की फिटिंग है और बीच में आपको अपना डोर लगा हुआ है। आपकी अपनी दुकान रोड के लेवल से ऊंची होनी चाहिए और जो बाहर का एरिया है वो आपका कंप्लीट स्मूथ होना चाहिए, टूटा हुआ उबड़ खाबड़ ऊंचा नीचा नहीं होना चाहिए। आपके यहाँ दुकान के अंदर फर्श की ढलान, फर्श का स्लोप sothwest से north east की ओर या south से north की ओर होना ही चाहिए। इसी के साथ अब मैं आपको बताना चाहूँगा, आपके यहाँ electric meter, inverter, fridge, AC north east zone में लगा हुआ है तो आपके यहाँ हमेशा ही कर्ज बना रहेगा, कर्ज उतरने का नाम नहीं लेगा। आप अपने यहाँ पर इलेक्ट्रिक मीटर को north east कॉर्नर से हटाकर नॉर्थ west कॉर्नर में west वॉल पर लगाएं। इन्वर्टर, फ्रिज और एसी north east कॉर्नर से हटाकर southeast कॉर्नर की ओर लेकर जाएंगे तो मेरा अपना ये मानना है कि जो कर्ज आपके यहाँ दिन प्रतिदिन बढ़ रहा है वो कर्ज बढ़ना बंद हो जाएगा। जब आपकी सेल प्लस होगी तो इनकम अपने आप ही प्लस हो जाएगी। आपका मेडिकल स्टोर है और होलसेल का काम है, आपका रैक east वॉल पर भी लगा हुआ है, south वॉल पर भी लगा हुआ है और west वॉल पर भी लगा हुआ है और फ्रंट में north वॉल पर आपने डिस्प्ले बनाई हुई है। तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि ध्यान रखना है, north वॉल आपकी कंप्लीट हल्की होनी चाहिए। डिस्प्ले में यहाँ पर जो भी सामान लगा है वो बिल्कुल लाइट वेट का लगा है। वैसे तो मेडिकल स्टोर में जो मेडिसिन वगैरह या कुछ भी आइटम जो आप डिस्प्ले करते हैं वो लाइट वेट की होती है, फिर भी उसमें देखिएगा जो लाइट वेट हो सकती है उसको रखिएगा, जो हैवी है उसको आप यहाँ से ज़रूर हटाएं। ऐसे ही जो आपके अपनी east वॉल पर रैक लगे हुए हैं, रैक के अंदर नीचे से ऊपर तक आप सामान लगा सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना है east वॉल पर आपका बिल्कुल लाइट वेट की मेडिसिन्स होनी चाहिए, सिरप लिक्विड वगैरह नहीं होने चाहिए। और एक बात का ज़रूर ध्यान रखना है, रैक के ऊपर यानी जहाँ तक आपके रैक लगे हुए हैं उससे ऊपर सीलिंग तक टच करते हुए सामान नहीं लगाना है।
ऐसे ही आपकी अपनी south वॉल है। southeast कॉर्नर से south होते हुए sothwest कॉर्नर तक south के रैक के अंदर नीचे से ऊपर तक जितना हैवी सामान लगाएंगे उतना ही आपको फ़ायदा मिलेगा। रैक के ऊपर जो भी स्पेस आपका सीलिंग तक बचता है उस एरिया में भी आप सामान लगा सकते हैं और मैं कहना चाहूँगा कि आप उस एरिया में सामान ज़रूर लगाएं। ऐसे ही जो आपकी अपनी west वॉल है, west वॉल पर जो रैक लगा हुआ है उसमें sothwest कॉर्नर से west होते हुए north west कॉर्नर तक इस रैक के अंदर भी हैवी सामान रखें और यहाँ पर भी फर्श से टच करते हुए और सीलिंग तक सामान मैक्सिमम रैक के अंदर भर के रखें। कोशिश करें कि जितने भी बॉक्सेस बने हुए हैं रैक के अंदर वो बॉक्सेस सारे के सारे भरे हुए होने चाहिए, खाली नहीं होने चाहिए। आपके यहाँ मेडिसिन की जो भी पेटियाँ आती है वो पेटियाँ क्वांटिटी में ज़्यादा आती है, वो आपने कहाँ रखनी है? वो सारी पेटियाँ आपने south जोन में, southeast कॉर्नर से south होते हुए sothwest तक और sothwest से west होते हुए north west तक आप अपनी पेटियाँ रख सकते हैं। लेकिन आपका जो काउंटर है वो काउंटर आपने north east जोन में बनाया हुआ है और आपका फेस west यानी पश्चिम दिशा की ओर है। तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि यहाँ पर बैठने वाला व्यक्ति हमेशा ही हल्का रहेगा। आपको अपना काम सही करना है, मार्केट में अपनी इमेज अच्छी बनाकर रखनी है, तो उसके लिए आपको अपनी सीटिंग यहाँ से ज़रूर चेंज करनी है। आपने अपना काउंटर यहाँ से हटाकर west जोन में यहाँ पर आपने अपना काउंटर लेकर आना है। आपके यहाँ बिलिंग के लिए जो टेबल लगानी है वो टेबल आपने यहाँ पर लगानी है। इसमें आप east की ओर फेस करना चाहें तो east की ओर भी फेस करके अपनी सेटिंग कर सकते हैं। आपके यहाँ कैश का भी काम होता है, उसके लिए कैश ड्रॉअर आपने कहाँ बनानी है? कैश ड्रॉअर आपके काउंटर के इस हिस्से में आनी चाहिए जो कि north की ओर ओपन हो। एक कैश ड्रॉअर आप अपने यहाँ पर अपने बैक साइड में west वॉल पर जरूर बनाएं जिसकी फेसिंग east की ओर होगी। आप कैश के लिए इन दोनों ड्रॉर्स का इस्तेमाल करते हैं तो आपके यहाँ आया हुआ पैसा रुकेगा भी और उसके अंदर बरकत भी होगी और कभी भी आपको फाइनेंस के प्रति शॉर्टेज भी नहीं होगी, कमी भी नहीं होगी। पीने का पानी आपने कहाँ रखना है? पीने का पानी आपने north east के भाग में, इस जोन में आपने पीने का पानी रखना है। मंदिर आपने कहाँ लगाना है? मंदिर आपने east के भाग में, east north east जोन में, यहाँ पर आप अपना मंदिर लगा सकते हैं। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी तो आप अपने यहाँ पर भी इस तरह छोटे-छोटे बदलाव करके अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको सही लगती है और आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं तो आप अपने यहाँ पर इस तरह छोटे-छोटे बदलाव करके अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं।
आप अपनी किसी भी साइट के प्रति हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। हमारे पिताजी द्वारा लिखित प्रथम पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, जिसमें उन्होंने वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपना अनुभव भी लिखा। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं या किसी काम के लिए नई बिल्डिंग बनाने जा रहे हैं तो आप हमारी यह पुस्तक मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक आपकी बिल्डिंग को वास्तु दोष मुक्त बनाने में सहायक जरूर होगी। आपकी बिल्डिंग आधी अधूरी बीच में पड़ी हुई है और आप उसे पूरा करना चाहते हैं और वो पूरी होने में नहीं आ रही, चाहे कारण कुछ भी बने, तो आप हमारी यह पुस्तक मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक आपकी बिल्डिंग को पूरा करने में भी सहायक जरूर होगी। आपको हमारी यह पुस्तक पढ़ने से यह जरूर पता चल जाएगा कि आपकी बिल्डिंग के अंदर कहाँ पर किस दिशा में वास्तु दोष बना हुआ है, जिसकी वजह से आपकी बिल्डिंग का काम बार-बार रुक जाता है। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको सही लगती है तो मेरे वीडियो को लाइक भी करें और अपने सर्कल में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर लगभग ढाई सौ प्लस वीडियो अपलोड की हुई है, आप मेरी वो सभी वीडियो भी देख सकते हैं। इसी तरह है अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।